स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Exam ki बात पर। आज है 1 Aprail 2021 और आज हम पढ़ने वाले हैं 1 Aprail 2021 से जुड़े Current Affair के Important Question, साथ ही इन क्वेश्चन से जुड़े कुछ Important Facts. साथ ही आज के वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट होगा जिसमें कुल दो प्रश्न होंगे। आप सभी को इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी Important Facts आए उनको आपको नोट कर लेना है और उन्हें याद भी करना है, आपके आने वाले Exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। साथ ही आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि आज दिन में आपके लिए स्पेशल वीडियो आने वाला है जिसमें हम पढ़ेंगे भारत के जितने भी स्टेट हैं उनसे जुड़े Current Affair के Important Facts जो कि जनवरी, फरवरी और मार्च इन तीनों महीनों से जुड़े हैं और आपके आने वाले Exam के लिए, जिनका भी आने वाले Exam है S S C, C H S L का, उनके लिए Important Facts बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये क्वेश्चन Exam में ज़रूर पूछे जाएंगे, तो उनके लिए स्पेशल वीडियो है और उन्हें ये वीडियो ज़रूर देखना है। साथ ही इस वीडियो में जितने भी Important Facts आएंगे उनको आपको नोट ज़रूर कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दृश्यता दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व भर में जितने भी ट्रांसजेंडर लोग हैं उनके लिए, उनके प्रति लोगों की जो सोच है उसे बदलने के लिए अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दृश्यता दिवस प्रत्येक वर्ष 31 मार्च को मनाया जाता है। साथ ही अगर हम बात करें कि पहली बार कब मनाया गया था, तो ये पहली बार मनाया गया था 31 मार्च सन 2009 को। आपको ये भी याद रखना है। अब अगर हम बात करें 27 मार्च को, तो 27 मार्च को दो इंपॉर्टेंट डे मनाए गए थे, जिसमें एक था विश्व रंगमंच दिवस यानी कि वर्ल्ड थिएटर डे और दूसरा नाम था अर्थ आवर डे। ठीक है दोस्तों, आपको ये दोनों याद रखने हैं। 27 मार्च को एक तो विश्व रंगमंच दिवस और दूसरा अर्थ आवर डे मनाया गया था। उसके बाद 31 मार्च को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय ट्रांसजेंडर दृश्यता दिवस। आपको ये दोनों ही याद रखने हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है, किस राज्य में आयोजित होने वाले जूनियर महिला हॉकी नेशनल्स को स्थगित कर दिया गया है? तो आपको याद रखना है कि जूनियर महिला हॉकी नेशनल्स ये एक हॉकी का टूर्नामेंट होने वाला था, कहां पर? तो झारखंड राज्य में होने वाला था और इसे ही कोरोना महामारी के कारण हाल ही में स्थगित किया गया है। तो झारखंड राज्य में आयोजित होने वाले जूनियर महिला हॉकी नेशनल्स को स्थगित कर दिया गया है। अब यहाँ पर बात आई है झारखंड की, तो झारखंड राज्य से जुड़े आपको कुछ Important Facts याद रखने हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें सामान्य से Important Facts की, तो झारखंड की राजधानी है रांची। वर्तमान में यहाँ पर मुख्यमंत्री है हेमंत सोरेन और राज्यपाल है द्रौपदी मुर्मू। ये तीन Important Facts आपको हमेशा याद रखने हैं। इसके अलावा आपको एक और Important Fact याद रखना है कि झारखंड राज्य की स्थापना हुई थी भारत के 28वें राज्य के रूप में। भारत के 28वें राज्य के रूप में झारखंड राज्य की स्थापना हुई थी और वो डेट आपको याद रखनी है, वो डेट है 15 November सन 2000। 15 November सन 2000 को झारखंड राज्य की 28वें राज्य के रूप में स्थापना हुई थी। यह क्वेश्चन Exam में पूछा गया है और आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा 26वां राज्य था छत्तीसगढ़, 27वां राज्य था उत्तराखंड और 28वां राज्य बना था झारखंड। ये तीनों ही राज्य सन 2000 में और November के महीने में ही गठित हुए थे। 1 November सन 2000 को छत्तीसगढ़ राज्य 26वां राज्य बना था।
9 नवंबर सन 2000 को झार उत्तराखंड राज्य सत्ताईसवां राज्य बना था। 15 नवंबर सन 2000 को अट्ठाईसवें राज्य के रूप में गठन हुआ था झारखंड का। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। अब हम बात करें झारखंड राज्य से जुड़े Current Affair के इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो झारखंड राज्य से जुड़े दो इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद रखने हैं। हुक्का बार पर रोक, झारखंड राज्य सरकार द्वारा हुक्का बार पर रोक लगाई गई है। इसके अलावा समर अभियान शुरू करने की घोषणा भी झारखंड राज्य सरकार द्वारा की गई है। तो आपको ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं झारखंड राज्य से जुड़े हुए। चलते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर तीन और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हाल ही में किनके द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र संशोधन विधेयक 2021 को मंजूरी दी गई है। तो राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन एनसीआर का जो संशोधन विधेयक है 2021, इसे मंजूरी दी है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र संशोधन विधेयक 2021 को मंजूरी दी गई है, जो कि दिल्ली से जुड़ा हुआ है। क्योंकि आप जानते हैं कि दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र कब घोषित किया गया था, माफ कीजिएगा किस संविधान संशोधन में घोषित किया गया था, तो आपको याद रखना वो संविधान संशोधन था 69। उन उन सत्तरवें संविधान संशोधन के तहत दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया है और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र संशोधन विधेयक 2021 के तहत इसके क्षेत्र को बढ़ाया जाएगा, जिससे कि जो दिल्ली के उपराज्यपाल है उनके क्षेत्र में विस्तार होगा। तो ये विधेयक है 2021 और इसे मंजूरी मिली है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर चार और अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि म्यांमार में सैन्य तख्ता पलट के कारण किस देश ने म्यांमार से अपने सभी व्यापारिक संबंधों को स्थगित कर दिया है। तो आपको याद रखना है कि अमेरिका ने हाल ही में सैन्य तख्ता पलट के कारण म्यांमार देश से अपने सभी व्यापारिक संबंधों को स्थगित किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि हाल ही में म्यांमार में सेना के द्वारा सैन्य तख्ता पलट किया गया है, जिसके पश्चात अमेरिका ने अपने सभी व्यापारिक संबंधों को म्यांमार से समाप्त कर दिया है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। अब यहाँ पर बात आई है म्यांमार की, तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। म्यांमार जिसकी राजधानी है नायप्याड, जिसे कि नए भी कहा जाता है। इसके वर्तमान में राष्ट्रपति है जिनका नाम है विन मिंट। ठीक है दोस्तों, म्यांमार के राष्ट्रपति है विन मिंट, इनका नाम भी आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा म्यांमार में एक शहर है जिसका नाम है यंगून, जिसे कि रंगून भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, यंगून कहें या फिर कहें रंगून, तो ये एक शहर है और इससे जुड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है जो क्वेश्चन के रूप में एग्जाम में पूछा गया था कि अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के पश्चात अंग्रेजों ने अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर को किस जेल में बंद करके रखा था? तो म्यांमार की जेल थी जिसका नाम था यंगून जेल। ठीक है दोस्तों, यहीं पर अंग्रेजों के द्वारा अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अंत में जो बहादुर शाह जफर थे इन्हें बंदी बनाकर रखा गया था और यहीं पर इनकी मृत्यु हो गई थी और वो अंतिम मुगल बादशाह थे जिनका नाम था बहादुर शाह जफर। आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखने हैं।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, सुरेंद्र सिरसठ का हाल ही में निधन हुआ है, ये किस राज्य की विधानसभा के पूर्व स्पीकर रहे हैं? तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, सुरेंद्र सिरसठ इनका हाल ही में निधन हो गया है और ये गोवा राज्य की विधानसभा के पूर्व स्पीकर रहे थे। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। अब यहाँ पर बात आई है गोवा की, तो गोवा से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। गोवा की राजधानी है पणजी, ठीक है दोस्तों, पणजी गोवा की राजधानी है और यहाँ पर जो मुख्यमंत्री है इनका नाम है प्रमोद सावंत और यहाँ पर जो राज्यपाल है इनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी, जो कि महाराष्ट्र राज्य के भी राज्यपाल हैं। तो ये है सामान्य से इंपॉर्टेंट फैक्ट गोवा राज्य से जुड़े हुए। इसके अलावा आपको तीन और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने। सबसे पहला तो ये, भारत का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे छोटा राज्य है गोवा। भारत का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा तो राजस्थान है और सबसे छोटा राज्य है गोवा। आपको ये इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है। गोवा से जुड़ा आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि भारत के नौ राज्य ऐसे हैं जो समुद्री सीमा लगाते हैं। ये फैक्ट मैंने आपको बहुत बार बताया है कि भारत के नौ राज्य समुद्री सीमा लगाते हैं, जिसमें सबसे अधिक सीमा लगाता है गुजरात। गुजरात सर्वाधिक सीमा लगाता है और सबसे कम समुद्री सीमा लगाता है गोवा। आपको ये इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा एक डेट 19 दिसंबर। 19 दिसंबर को गोवा अपना मुक्ति दिवस मनाता है। 19 दिसंबर को गोवा अपना मुक्ति दिवस मनाता है। साथ ही आप याद रखिएगा कि वो डेट कौन सी थी जिस दिन गोवा आज़ाद हुआ था, तो 19 दिसंबर सन 1961 को, ठीक है दोस्तों, 19 दिसंबर 1961 को भारत ने गोवा को जीता था पुर्तगालियों से। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है, पुर्तगाली जो सबसे पहले यूरोपियन थे जो भारत में आए थे और सबसे अंत में भी जाने वाले यूरोपियन कौन थे, तो पुर्तगाली ही थे। और 1961 में 19 दिसंबर 1961 को वो यहाँ से गए थे और भारत ने उनको ही पराजित करके गोवा को जीत लिया था और 19 दिसंबर को ही गोवा अपना मुक्ति दिवस मनाता है। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखने ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट। गोवा सबसे छोटा जो है राज्य है भारत का, ये नौ राज्यों में से सबसे कम सीमा लगाता है समुद्री सीमा, ठीक है दोस्तों, सबसे कम समुद्री सीमा लगाता है नौ राज्यों में से। और 19 दिसंबर 1961 को ये भारत जो है भारत के द्वारा इसे आज़ाद किया गया था पुर्तगालियों से और 19 दिसंबर को गोवा अपना मुक्ति दिवस मनाता है। ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको गोवा से जुड़े याद रखने हैं। अब हम बात करें Current Affair की इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो हाल ही में गोवा राज्य में इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित किया गया है। ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है गोवा राज्य से जुड़ा कि इक्यावनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित हुआ है गोवा में। प्रोजेक्ट लाइट हाउस उदबिलाव, जो कि एक जानवर होता है एक प्रकार का, इसके संरक्षण के लिए गोवा राज्य सरकार द्वारा प्रोजेक्ट लाइट हाउस शुरू किया गया है। अट्ठाईसवें हुनर हाट का आयोजन गोवा में हुआ है। आप याद रखिएगा सत्ताईसवें हुनर हाट का आयोजन कहाँ पर हुआ है, तो भोपाल में हुआ है। ठीक दोस्तों, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में सत्ताईसवें हुनर हाट का आयोजन और अट्ठाईसवें हुनर हाट का आयोजन हुआ है गोवा में। आपको ये तीन Current Affair से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखने हैं।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर छः है, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को उनके किस मराठी उपन्यास के लिए सरस्वती सम्मान 2020 के लिए चुना गया है? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इससे जुड़े भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊंगा जो आपको ध्यान से सुनने हैं और उन्हें नोट भी कर लेना है, क्योंकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आने वाले एग्जाम के लिए। तो आपको यहाँ पर ध्यान देना है। सबसे पहले तो नाम के के बिरला फाउंडेशन, इसके द्वारा सरस्वती व्यास सम्मान 2020 किन्हें दिया गया है? तो डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को दिया गया है, उनके मराठी उपन्यास जिसका नाम है सनातन। ठीक है दोस्तों, सनातन शरण कुमार लिम्बाले का उपन्यास है, इसीलिए इन्हें सरस्वती सम्मान 2020 के लिए चुना गया है। अब हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था दो दिन पहले, जिसमें हमने पढ़ा था कि के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा ही व्यास सम्मान 2020, कौन सा? तो व्यास सम्मान 2020 किन्हें दिया गया है? तो वो नाम भी आपको याद रखना है। व्यास सम्मान 2020 दिया गया है शरद पगारे को। आपको इनका नाम याद रखना है, शरद पगारे को दिया गया व्यास सम्मान 2020। उनकी पुस्तक है जिसका नाम है पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी। आपको ये दोनों ही अलग-अलग याद रखने हैं। के के बिरला फाउंडेशन ने दो सम्मान दिए हैं, एक तो दिया है व्यास सम्मान, एक दिया है सरस्वती सम्मान। व्यास सम्मान मिला है शरद पगारे को और सरस्वती सम्मान मिला है डॉक्टर शरण कुमार को। इनके नाम भी सेम है और इन्हें आपको याद जरूर रखना है। डॉक्टर शरण कुमार को सरस्वती सम्मान, व्यास सम्मान डॉक्टर शरद पगारे को। ठीक है दोस्तों, सरस्वती सम्मान मिला है सनातन पुस्तक के लिए और शरद पगारे को व्यास सम्मान मिला है पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी। आपको ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं, ये दोनों ही क्वेश्चन आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर सात है, हाल ही में किस देश ने भारत संघ व्यापार को मंजूरी दी है? तो दो साल पहले इस देश ने भारत के साथ व्यापार को जो है बंद कर दिया था और पाकिस्तान ने, यानी कि यही वो देश है पाकिस्तान, जिसने कि भारत संघ व्यापार को मंजूरी दे दी है। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि भारत संघ व्यापार को मंजूरी दी है पाकिस्तान ने। अब हम बात करें आज के दिन से जुड़े कुछ हाईलाइट की, जो किस प्रकार है। न्यू डेवलपमेंट बैंक यानी कि एनडीबी, इसे शॉर्ट में कहा जाता है एनडीबी, यानी कि न्यू डेवलपमेंट बैंक के द्वारा रूस को, किस देश को, तो रूस को एक बिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी गई है, जिसके तहत हेल्थ केयर श्रमिकों को समर्थन किया जाएगा। रूस देश को एक बिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है न्यू डेवलपमेंट बैंक ने। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। इसके बाद जैसे कि आप जानते हैं कि संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई में एक हिंदू मंदिर का निर्माण किया जा रहा है। ठीक है दोस्तों, इसके लिए आठ सौ अट्ठासी करोड़ रुपए की इसकी लागत है और इसे जो बनाने का कार्य किसके द्वारा किया जा रहा है, तो इसका नाम आपको याद रखना है बोचासनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्थान के द्वारा। इसका शॉर्ट फॉर्म आप याद रखिएगा क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि हाल ही में किस संस्थान के द्वारा संयुक्त अरब अमीरात में बनने वाले हिंदू मंदिर का काम किया जा रहा है, तो इसका नाम है बी ए पी एस यानी कि बोचनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्थान। इसका नाम आपको ज़रूर याद रखना है। तो ये थे आज के दिन से जुड़े Current Affair के इंपॉर्टेंट फैक्ट, साथ ही इनसे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको याद रखने हैं। आप इन सभी को नोट ज़रूर कर लीजिएगा और इन्हें याद भी कीजिएगा, आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट वीडियो के टेस्ट पर। तो कल के दिन जो है टेस्ट के दो क्वेश्चन थे जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने थे। पहला क्वेश्चन था, पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार था। ये जो क्वेश्चन था ये आंध्र प्रदेश राज्य से जुड़ा था। आंध्र प्रदेश राज्य के Current Affair के आधार पर था ये क्वेश्चन। दहलीज पर राशन वितरण योजना क्या आंध्र प्रदेश राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई? ई वॉच मोबाइल ऐप क्या आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने लॉन्च किया था? कानुमा त्यौहार क्या आंध्र प्रदेश में मनाया गया? या पशुओं के लिए भारत का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क आंध्र प्रदेश राज्य में शुरू हुआ? तो यहाँ पर आपको ध्यान देना था, यहाँ पर जो गलत ऑप्शन था वो था कानुमा त्यौहार। कानुमा त्यौहार आंध्र प्रदेश में नहीं बल्कि तेलंगाना राज्य में मनाया गया है और आप सभी ने इनका आंसर बिल्कुल सही दिया था। तो यहाँ पर जितने भी Important फैक्ट हैं उनको आपको नोट कर लेना है और साथ ही आपके लिए आज दिन में वीडियो आने वाला है जिसमें कि जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने के सभी राज्यों से जुड़े Important फैक्ट होंगे जो आपके आने वाले Exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है, दहलीज पर राशन वितरण योजना, ई वॉच मोबाइल ऐप और पशुओं के लिए भारत का पहला एम्बुलेंस नेटवर्क आंध्र प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा किए गए हैं और कानुमा त्यौहार मनाया गया है तेलंगाना राज्य में और यही गलत ऑप्शन था और इसका आंसर आपने बिल्कुल सही दिया था। क्वेश्चन नंबर दो था, Current Affair से जुड़ा क्वेश्चन था कि बांग्लादेश के ढाका से भारत के किस शहर तक मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा की गई है। तो मैंने आपको बताया था कि जो मिताली एक्सप्रेस ये तीसरी ट्रेन है जो कि बांग्लादेश और भारत के मध्य चलेगी। इससे पहले दो ट्रेनें चली थी जिसमें थी मैत्री एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस, और मिताली एक्सप्रेस चली है बांग्लादेश की राजधानी ढाका से भारत के न्यू जलपाईगुड़ी तक। आपको ये दोनों ही शहर याद रखने हैं, बांग्लादेश के ढाका से भारत के न्यू जलपाईगुड़ी तक मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा की गई है। अभी हाल ही में जो है बांग्लादेश ने 26 मार्च को, कब? तो 26 मार्च को अपना 50वां स्वतंत्रता दिवस मनाया है और इस अवसर पर मुख्य अतिथि कौन बने थे? तो भारत के प्रधानमंत्री बने थे। ठीक है दोस्तों, नरेंद्र मोदी मुख्य अतिथि थे और वहाँ पर ये गए तो उनके द्वारा कई चीज़ें की गई है जिसमें एक है मिताली एक्सप्रेस चलाने की घोषणा जो चलेगी बांग्लादेश के ढाका से भारत के न्यू जलपाईगुड़ी तक। तो ये थे कल के टेस्ट के दोनों Important क्वेश्चन जिनके आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देने थे और आप सभी ने इनके आंसर बिल्कुल सही दिए थे। तो जितने भी स्टूडेंट हैं इस वीडियो को देखते हैं वो कम से कम इनके आंसर जरूर दिया कीजिए, आपके आने वाले Exam के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब हम बात करें आज के टेस्ट की, तो आज के टेस्ट का पहला क्वेश्चन है और कुछ इस प्रकार है। आज का जो ये क्वेश्चन है ये मध्य प्रदेश राज्य से जुड़ा है। डेली आपके लिए प्रत्येक राज्य से जुड़ा एक क्वेश्चन आता है, तो आज का क्वेश्चन है मध्य प्रदेश राज्य से जुड़ा। आपको बताना है संकल्प अभियान की शुरुआत क्या मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने की है? जलाभिषेकम अभियान मध्य प्रदेश राज्य में शुरू हुआ है। एम पेंशन ऐप क्या मध्य प्रदेश राज्य में शुरू किया गया है? या मेरा मास्क मेरी सुरक्षा जो योजना है ये मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने शुरू की है? आपको बताना है कि निम्न में से कौन सा ऑप्शन गलत है। क्वेश्चन नंबर दो है, बंगबंधु बापू संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है? ये क्वेश्चन कल के वीडियो से रिलेटेड है और इसके बारे में हमने कल के वीडियो में पढ़ा था, तो आपको बताना है बंगबंधु बापू संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया गया है। तो ये थे आज के वीडियो के Current Affair के Important क्वेश्चन और कुछ Important फैक्ट जो आपके आने वाले Exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। साथ ही आज के वीडियो में जितने भी Important फैक्ट आए उनको आपको नोट जरूर कर लेना है। अगर आपको हमारे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगते हैं तो आप हमारे TELEGRAM चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर भी डेली Important क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपके आने वाले Exam के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। ठीक है दोस्तों, तो थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।